हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे दिल्ली से उदयपुर के बीच में चलने वाली वंदे भारत ट्रेन के बारे में। दोस्तों हाल ही फिलहाल में इस वंदे भारत ट्रेन के बारे में जो चर्चाएं हैं वो शुरू हो चुकी हैं। खबर निकलकर सामने आ रही है कि अगले महीने में ये वंदे भारत ट्रेन शुरू हो सकती है। तो इसी के ऊपर आज हम लोग बात करेंगे। केंद्रीय मंत्री राव इंद्रजीत सिंह ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी से बात की है और पता चला है कि इस वंदे भारत ट्रेन को उदयपुर से दिल्ली कैंट के बीच में चलाया जाएगा। तो इसके स्टॉपेज और साथ में इसका रूट निकलकर सामने आ चुका है। तो आज की वीडियो में यही आपके साथ शेयर करूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस वंदे भारत ट्रेन के रूट के बारे में। तो दोस्तों दिल्ली से उदयपुर के बीच में जो भी ट्रेनें चलती हैं वो दो रूट से चलती हैं। एक तो मेवाड़ आप लोग जानते हैं, जो कि दिल्ली से निकलने के बाद मथुरा, सवाई माधोपुर, कोटा के रास्ते होते हुए, चित्रकूट के रास्ते होते हुए जाकर उदयपुर पहुंचती है। और बाकी की जितनी ट्रेनें हैं वो रेवाड़ी, जयपुर, अजमेर के रास्ते होते हुए जाकर उदयपुर पहुंचती हैं। तो यहाँ पर udaipur vande bharat train का जो रूट बताया जा रहा है वो रेवाड़ी, जयपुर, अजमेर वाला बताया जा रहा है। और यहाँ पर जितनी भी अभी ट्रेनें चलती हैं वो दिल्ली से उदयपुर के बीच में लगभग 732 किलोमीटर के डिस्टेंस को 11 से 12 घंटे में कवर करती हैं। जैसे कि राजस्थान हम सफर है, साढ़े ग्यारह घंटे का समय लेती है। और मेरे को कुछ फेक न्यूज मिली जिसमें बताया जा रहा है कि दिल्ली से उदयपुर के डिस्टेंस को वंदे भारत ट्रेन छह घंटे में कवर कर पाएगी। ऐसा नहीं है, साढ़े सात सौ किलोमीटर का डिस्टेंस ऑलमोस्ट है और यहाँ पर वंदे भारत ट्रेन को लगभग आठ से नौ घंटे लग जाएंगे इस डिस्टेंस को कवर करने में। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने बताया है कि अगले दो से तीन महीने में यहाँ पर टेक्निकल वर्क जो किया जा रहा है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद दिल्ली अजमेर सेक्शन पर जो स्पीड अपग्रेडेशन का काम है वो कंप्लीट हो जाएगा और Vande Bharat train 130 kilometre per hour की स्पीड से चलेगी। अभी वंदे भारत चलाई गई है दिल्ली से अजमेर के बीच में, वो पाँच साढ़े पाँच घंटे का समय लेती है। और बताया जा रहा है कि जब ये वंदे भारत ट्रेन 130 की रफ्तार में चलेगी तब ये दिल्ली से अजमेर के डिस्टेंस को लगभग चार से पाँच घंटे में कवर कर लेगी। इस हिसाब से देखा जाए तो उदयपुर से अजमेर के बीच में भी पाँच घंटे का समय लगता है ट्रेनों को, क्योंकि वहां पर सिंगल ट्रैक है, 110 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है। और दोस्तों जब तक डबलिंग का काम नहीं हो जाता, जब तक वंदे भारत ट्रेन के चांसेस और कम हो जाते हैं उदयपुर रूट पर, उदयपुर से दिल्ली के बीच में। दोस्तों इस वंदे भारत ट्रेन के स्टॉपेज की अगर मैं बात करूं तो अजमेर से दिल्ली के बीच में जो वंदे भारत ट्रेन अभी चलाई गई है वो जयपुर, गुड़गांव और अलवर स्टेशन पर रुकती है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि udaipur vande bharat train रेवाड़ी पर रुकेगी और उसके अलावा अगर देखा जाए तो रेवाड़ी के अलावा बांदीकुई जंक्शन के चांसेस बनते हैं, जयपुर अजमेर के चांसेस तो हैं ही, उसके साथ में चित्रकूट जंक्शन के भी चांसेस बनते हैं। ये कुछ मेजर स्टेशन है जहां पर ट्रेनों को हॉल्ट दिया जा सकता है, लेकिन यहां पर सिर्फ क्लियर किया गया है कि रेवाड़ी जंक्शन पर स्टॉप दिया जाएगा। मीडिया लिंक्स के अनुसार बताया जा रहा था कि अगले महीने में वंदे भारत ट्रेन शुरू हो सकती है, लेकिन फिलहाल में ये वंदे भारत ट्रेन के आने के चांसेस काफ़ी कम है। और हो ना हो मुझे ऐसा लगता है कि अजमेर वंदे भारत ट्रेन को ही एक्सटेंड कर दिया जाएगा उदयपुर तक, लेकिन जब तक सिंगल ट्रैक है जब तक नहीं किया जाएगा। और अभी मेरा ऐसा मानना है, ये अभी कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है और udaipur vande bharat train कब तक आएगी इसका भी कोई अंदाज़ा नहीं है। तो आज की अपडेट में इतना ही रखते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर से करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल पर वंदे भारत ट्रेन की अपडेट्स मिलती रहती हैं, तो चैनल से अगर जुड़ना चाहें तो जुड़ लीजिए।
और आगे भी ऐसी ही अपडेट्स आती रहेगी, तो इसलिए मैं आपको बेल आइकन प्रेस करने के लिए कह रहा हूँ। तो आज की अपडेट में इतना ही रखते हैं। अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करना चाहें तो शेयर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई अपडेट के साथ। जब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद and God bless you all.